तो भाई काफ़ी सारे लोगों को एक डाउट होता है कि भाई clickmagick यूज़ करें या फिर qliker, दोनों में से कौन सा अच्छा ट्रैकर है, और अगर आप एक कंप्लीट बिगिनर हो तो दोनों में से आपको कौन सा यूज़ करना चाहिए और क्यों यूज़ करना चाहिए, और दोनों के बीच में आखिर डिफरेंस क्या होता है, तो पूरा आपको एकदम डिटेल बताऊंगा। तो अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो भी कर लो। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो जो फर्स्ट डिफरेंस है qliker और clickmagick में वो ये है कि जो qliker है वो प्राइस में थोड़ा कम है, मतलब कि थोड़ा सस्ता है, और जो clickmagick है वो थोड़ा सा महंगा है। जैसे कि अगर यहाँ पर मैं आपको clickmagick का जो प्राइस है वो दिखाऊं तो आप देख सकते हो कि clickmagick का जो सबसे छोटा प्लान है वो स्टार्ट होता है थर्टी सेवन डॉलर्स पर मंथ में। और अगर यहाँ पर qliker की प्राइस की बात करें तो यहाँ पर जो सबसे छोटा प्लान है पेड में वो स्टार्ट होता है सिर्फ ट्वेंटी डॉलर्स पर मंथ में। पहले ये इससे भी कम था लेकिन अब ये ट्वेंटी डॉलर्स हो गया और clickmagick का ये थर्टी सेवन डॉलर्स हो गया। यहाँ पर qliker में आपको वन मंथ का फ्री ट्रायल मिलता है, आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है थर्टी डेज फ्री ट्रायल, और clickmagick में आपको फोर्टीन डेज का फ्री ट्रायल मिलता है, यहाँ पे देखिए लिखा है। तो अगर आपके पास बजट कम है, आप कोई सस्ता ट्रैकर यूज करना चाहते हो तो उस केस में आपको जो qliker है वो यूज करना चाहिए। जो सेकंड डिफरेंस है qliker और clickmagick में वो ये है, वैसे तो ज़्यादा खास डिफरेंस नहीं है बट मुझे लगा है कि बहुत सारे लोगों को इसमें प्रॉब्लम आ सकती है। वो ये है कि जो qliker है इसके अंदर आप पेपैल से पेमेंट कर सकते हो। पेपैल में आप अपना debit card credit card attach करके वहाँ उसके थ्रू आप qliker में पेमेंट कर सकते हो। लेकिन clickmagick में अगर आपको पेमेंट करनी है तो आपके पास डेफिनेटली एक क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है, भले आपके पास डेबिट कार्ड जितने मर्जी हों, लेकिन अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है तो उस केस में आप clickmagick को यूज़ नहीं कर सकते। तो ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है बिकॉज इंडिया में काफ़ी सारे लोगों के पास स्टार्टिंग में क्रेडिट कार्ड नहीं होता है, पेपैल हो जाता है लेकिन क्रेडिट कार्ड नहीं होता। तो उस केस में अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है तो आपको clickmagick नहीं यूज़ करना चाहिए, आप उस केस में qliker का यूज़ कर सकते हो। जो थर्ड डिफरेंस है qliker और clickmagick में, जो कि एक अफिलिएट मार्केटर के लिए या सीपीए मार्केटर के लिए बहुत ज़्यादा मेजर डिफरेंस है, वो ये है कि अगर आप qliker use कर रहे हो, ठीक है, और आप clickmagick भी यूज़ कर रहे हो, और दोनों के अंदर मान लीजिए आपने पेड सर्वे का ट्रैकिंग लिंक बनाया या मान लीजिए किसी डेटिंग ऑफर का या अडल्ट ऑफर का आपने ट्रैकिंग लिंक क्रिएट करा, qliker में भी आपने क्रिएट करा और clickmagick के अंदर भी आपने क्रिएट करा, तो qliker के अंदर वो डिलीट नहीं होगा, लेकिन clickmagick उस लिंक को, उस ट्रैकिंग लिंक को आपके डिलीट कर देगा। ये कह के कि ये जो लिंक है जो आप ऑफर प्रमोट कर रहे हो ये हमारी पॉलिसी को वॉयलेट कर रहा है। मतलब कि पहले तो ट्रैफिक सोर्सेज आपको बैन कर सकते हैं कि आप उनकी पॉलिसी को वॉयलेट करो, लेकिन यहाँ पर जो ट्रैकर है वो भी ये देख रहा है कि आप कहीं उनकी पॉलिसी को वॉयलेट ना करो, कि आप कोई मेक मनी ऑनलाइन का ऑफर नहीं प्रमोट कर रहे, कोई अडल्ट ऑफर नहीं प्रमोट कर रहे, कोई डेटिंग ऑफर नहीं प्रमोट कर रहे। तो अगर आप इन सारे ऑफर्स के अगर आप यहाँ पर clickmagick के अंदर ट्रैकिंग लिंक क्रिएट करोगे तो ये आपका जो ट्रैकिंग लिंक है वो डिलीट कर देंगे। तो अगर आप ट्रैफिक सेंड भी कर रहे हो तो आपको कोई भी सेल या कन्वर्जन नहीं आने वाली। लेकिन qliker के अंदर ये चीज़ नहीं देखने को मिलती, चाहे आप कोई भी ऑफर का किसी भी टाइप का आप ट्रैकिंग लिंक क्रिएट करो वहाँ वहाँ पे क्रिएट हो जाएगा और आपकी जो सेल्स हैं वो भी अच्छे से ट्रैक हो जाएंगी। जो फोर्थ डिफरेंस है qliker और clickmagick में वो ये है कि qliker के अंदर आप जो पैरेलल ट्रैकिंग है वो नहीं कर सकते हो, लेकिन clickmagick के अंदर आप पैरेलल ट्रैकिंग कर सकते हो। अब पैरेलल ट्रैकिंग क्या होती है इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने पूरा एकदम डिटेल में एक्सप्लेन करा था, तो अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं ऊपर आई बटन दे दूंगा, तो वीडियो जाके देख लेना। अगर मैं आपको यहाँ पर एकदम ईजी लैंग्वेज में पैरेलल ट्रैकिंग का बताऊँ तो आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि अगर आप मान लीजिए लैंडिंग पेज यूज़ कर रहे हो अपने ऑफर को प्रमोट करने के लिए, जैसे कि गूगल है, Facebook है, जहाँ पर आपको लैंडिंग पेज यूज़ करना पड़ता है अपने ऑफर को प्रमोट करने के लिए, बिना लैंडिंग पेज के आप अपने ऑफर्स को प्रमोट नहीं कर सकते, तो उस केस में वहां पर आपको जो पैरेलल ट्रैकिंग है इसका यूज करना पड़ेगा। तो उस केस में आपको फिर clickmagick चाहिए अपने ऑफर्स को ट्रैक करने के लिए। लेकिन अगर मान लीजिए कि आप डायरेक्ट लिंकिंग करना चाहते हो, अगर आप मान लीजिए लैंडिंग पेज भी यूज़ करना चाहते हो और अगर आप मान लीजिए डायरेक्ट लिंकिंग भी करना चाहते हो, जैसे कि बिंग पर आप डायरेक्ट लिंकिंग कर सकते हो, तो उस केस में वहां पर आपको पैरेलल ट्रैकिंग की ज़रूरत नहीं है, बिना पैरेलल ट्रैकिंग के भी आप वहां पर ट्रैकिंग कर सकते हो। तो उस केस में आप qliker का यूज़ कर सकते हो बिकॉज आपको वहां पर पैरेलल ट्रैकिंग की ज़रूरत नहीं है। तो ये एक यहाँ पर बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर देता है, बिकॉज अगर आप गूगल एड यूज़ कर रहे हो अपने ऑफर्स को, सीपी ऑफर्स को प्रमोट करने के लिए, तो वहां पर आपको पैरेलल ट्रैकिंग जरूर यूज़ करनी पड़ेगी, बिना उसके आप ट्रैक नहीं कर सकते। तो उस केस में वहां पर आपको qliker नहीं यूज करना, आपको clickmagick ही यूज करना पड़ेगा। जो फिफ्थ और सबसे लास्ट डिफरेंस है qliker और clickmagick में वो ये है कि qliker का जो सपोर्ट है, मतलब कि अगर आपको कोई क्वेरी आती है, कोई डाउट आता है, तो qliker का जो सपोर्ट है वो बहुत ही ज़्यादा बेकार है। मतलब कि आप इनको चाहे एक बार ईमेल कर दो या दस बार, ये आपको रिप्लाई नहीं करेंगे, तो आपकी जो क्वेरी है वो कभी भी सॉल्व नहीं होती, वो वैसे की वैसे ही रहती। तो इनका जो सपोर्ट है वो बहुत ज़्यादा बेकार है, बहुत बेकार सपोर्ट है। लेकिन जो clickmagick है उनका सपोर्ट बहुत अच्छा है, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको यहाँ से ईमेल के थ्रू इनका रिप्लाई आ जाता है। अगर आपने बेसिक प्लान भी परचेज करा है तो बहुत अच्छा इनका रिस्पॉन्स है, फोर आवर्स के अंदर ही मोस्टली आ जाता है। तो clickmagick का सपोर्ट बहुत अच्छा है, लेकिन qliker का सपोर्ट एकदम बेकार है। तो ये थे पांच डिफरेंस qliker और clickmagick के अंदर। उसके अलावा जितने भी आपको फीचर्स देखने को मिलते हैं मोस्टली वो qliker और clickmagick के अंदर सेम ही है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अब बात करते हैं कि क्या आपको qliker use करना चाहिए या clickmagick। देखो आप यहाँ पे सीधा सा ये समझो कि अगर आप गूगल ऐड यूज़ कर रहे हो, Facebook ऐड यूज़ कर रहे हो और लैंडिंग पेज आप यूज़ कर रहे हो अपने ऑफर्स को प्रमोट करने के लिए, तो उस केस में वहां पर आपको clickmagick का यूज़ करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप गूगल, Facebook, इसके अलावा मान लीजिए बिंग का यूज़ कर रहे हो, जहां पर आप डायरेक्ट लिंकिंग के थ्रू अपने ऑफर्स को प्रमोट कर सकते हो, और अगर आप चाहो तो लैंडिंग पेज का भी यूज़ कर सकते हो, तो उस केस में आप वहां पर qliker का यूज़ कर सकते हो। तो अगर आप एक बिगिनर हो, आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है ज़्यादा, बजट नहीं है ज़्यादा, तो उस केस में मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप qliker का यूज़ करो, बिकॉज पहली चीज़ वहां पर आप बिंग का यूज़ करोगे, बीइंग अफिलिएट फ्रेंडली होता है, इजी होता है और साथ ही साथ वहाँ पर आप डायरेक्ट लिंकिंग कर सकते हो। और qliker जो है वो सस्ता है, उसके पैसे कम हैं और clickmagic के पैसे ज़्यादा हैं, तो उस केस में आपको qliker पहले यूज़ करना चाहिए। उसके बाद आप चाहो तो clickmagic का यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आप गूगल Facebook यूज़ कर रहे हो तो आपको clickmagic ही यूज़ करना चाहिए।
तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को यार लाइक कर देना, और यार अगर नहीं पसंद आई तो डिसलाइक भी कर देना। और अगर आप चाहो तो Facebook, LinkedIn और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। तो बाय बाय, टेक केयर।